है। तो डेफिनेटली चाहे वो टेक्निकल से रिलेटेड हो, नॉन टेक्निकल से रिलेटेड हो, इस चैनल पे जितने भी वीडियो अपलोड किए जाते हैं बहुत ही लाजवाब वीडियो और बहुत ही यूजफुल कंटेंट दिए जाते हैं, ठीक है। और जितने भी टेक्निकल से रिलेटेड है ना candidate, उनके लिए तो बहुत ही अच्छा ये यूट्यूब चैनल है। जैसे कि अभी मैं पीछे जो वीडियो दे रहा हूँ फ्रेंड्स आप लोगों को लगातार, बहुत ही अच्छा कंटेंट है। जैसे कि फ्री ऑफ कॉस्ट में आप लोग जो है सीएनसी प्रोग्रामिंग सीख सकते हो, टूल्स के बारे में नॉलेज ले सकते हो, हर चीज़ आप लोगों को अपडेट पर्टिकुलर हम दे रहे हैं, लेकिन आप लोग जो है पूरी वीडियो को वॉच करेंगे तभी ये पॉसिबल है कि मैं कुछ सीख सकता हूँ, ठीक है। आप किसी भी जगह रहो, जैसे कि चाहे वो बीटेक किए हो, डिप्लोमा किए हो या फिर टेक्निकल से रिलेटेड और कोई कोर्स किए हो, ठीक है, सबके लिए आप इंडस्ट्री में जब प्रवेश करोगे तो वहाँ के वातावरण से और आपके कॉलेज के वातावरण से काफ़ी डिफरेंट देखने को मिलेगा, क्योंकि मैं एक एक्सपीरियंस होल्डर candidate हूँ, इसलिए मुझे प्रॉपर रूप से पता है। और एक बात और मैं बता दूँ दोस्त कि जब भी आप इंडस्ट्री में प्रवेश करोगे ना, वहाँ पे ये ज़रूरी नहीं है फ्रेंड्स कि आप लोगों को मैकेनिकल के हो, इलेक्ट्रिकल के हो, सिविल के हो, आईटी के हो, ठीक है। आईटी वाले तो अक्सर आईटी डिपार्टमेंट में दे, देखने को मिलता है, बट सिविल वालों को भी ऐसा कुछ देखने को मिलता है। बट ऐसा जब इंडस्ट्री में आप प्रवेश करते हो तो यहाँ पे जाने के बाद, वहाँ पे जाने के बाद आप इलेक्ट्रिकल से हो, वो मैकेनिकल में काम करता है बंदा, और मैकेनिकल वाला इलेक्ट्रिकल में काम करता है, क्योंकि आप एक इंजीनियर हो, ठीक है। तो इनका क्या होता है कि मैनेज करना, ठीक है, इनका काम होता है कि मैनेज करना, किस तरह से मैन पावर को हैंडलिंग करना है, मैन पावर हैंडल करना है, वहाँ के शिफ्ट की किस क्या रूल्स हैं, क्या रेगुलेशंस हैं, कैसे क्या है, सारा चीज़ वो मैनेज करता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें देखना पड़ता है। और एक बात और मैं बता दूं कि इंडस्ट्री के अनुसार डिफरेंट डिफरेंट वर्क होते हैं, अलग-अलग काम होते हैं, इसलिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप के जो है वर्क के अनुसार आपको प्रोफाइल मिलती है, ठीक है। तो आप कहीं भी रहिए, मैं ये, ये नहीं कहना चाह रहा हूँ कि आप जिस डिपार्टमेंट से हैं, मैकेनिकल से हैं, इलेक्ट्रिकल से हैं, आप इलेक्ट्रिकल से हैं तो इलेक्ट्रिकल के डिपार्टमेंट में ही खोज रहे हैं। तो इंडस्ट्री में जाने के बाद वहाँ पे अलग-अलग जैसे रिक्वायरमेंट होता है, जैसे इंडस्ट्री में जो हाई लेवल पे बैठे हुए हैं उनका कब्जा है, वो फ्रेंड्स उस लेवल से ना इस लेवल से फ्रेंड्स वो आगे निकले हैं। मैं बता दूं कि जब तक कोई बंदा जीरो लेवल से तैयारी नहीं करता है वो हाई लेवल तक नहीं पहुंच पाता, क्योंकि जब वो जीरो लेवल से आगे निकलेगा फ्रेंड्स ना, तभी उसको पता होगा कि हाँ जीरो लेवल होता क्या है, ठीक है। अगर हम डायरेक्टली हम किसी को इंजीनियर्स बना दें, ठीक है, मैन पावर हैंडलिंग कर दें, मैन पावर हैंडल करने के लिए बोल दें, तो क्या वो फ्रेशर candidate कर सकता है? नहीं कर सकता, ठीक है, नहीं कर सकता फ्रेंड्स, क्योंकि मैन पावर हैंडलिंग करना भी बहुत अपने आप में एक आ, अच्छा टेंशन वाली बात होती है फ्रेंड्स मैन पावर हैंडलिंग का, ठीक है। कौन candidate आया, कौन नहीं आया, कौन मैन पावर गया, कौन छुट्टी पे है, शिफ्ट क्या है, कैसे है, सारा बहुत कुछ होता है फ्रेंड्स इंडस्ट्री में, ठीक है। तो आप ये मत डरिए कि हम जिस जो है जिस ट्रेड से हैं उसी ट्रेड में जाएं। मैं कह, ये ना कह रहा हूँ कि उसी में ना जाएं, उसी से रिलेटेड जाएं, लेकिन रिक्वायरमेंट के अनुसार कंपनी जो है अपने आ, किसी भी डिपार्टमेंट में आपको डाल सकती है, ठीक है। तो आप जिस भी डिपार्टमेंट में रहिए जो है वहाँ के वातावरण से, वहाँ के जो मैन पावर है उसके बारे में, वहाँ के क्या रेगुलेशन रूल्स सारे कुछ आप लोग को अध्ययन करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए मैं आज मैं जो मोटिवेट आप लोगों को कर रहा हूँ ना, आप लोग होपलेस मत होइएगा, ठीक है। होपलेस अगर आप लोग हो गए, ठीक है, तो लाइफ में कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है। कि मैं तो बीटेक किया हूँ, मैं दस हज़ार पे पंद्रह हज़ार पे वर्क नहीं कर सकता, मेरी एक ठीक है, ये मेरा एक वो एम है कि मैं इंजीनियर्स बनूंगा, तो डेफिनेटली आप बनोगे फ्रेंड्स, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन आप अगर पहले पैसा देख लिए कि मुझे बीस हज़ार से लेकर चालीस हज़ार रुपये प्रति मंथ चाहिए फ्रेशर candidate को, डेफिनेटली ये हो नहीं सकता। मैं पहले बता दूं, ये अगर ऐसा कोई भी candidate सोच रहा है ना, तो भूल जाए, आप माइंड अपने माइंड से निकाल दे हुए फ्रेंड्स की कोई भी इंडस्ट्री उनको जब जीरो लेवल पे आप जाओगे, इंडस्ट्री में प्रवेश करोगे, तो कोई भी इंडस्ट्री उनको बीस हज़ार रुपये दे। बहुत ही ऐसे कम candidate होते हैं जिनको इतना सैलरी लगाती है, ठीक है, चाहे वो डिप्लोमा हो, बीटेक हो, ठीक है। डिप्लोमा करने के बाद वो कंपनी उनको डीईटी कराती है और बीटेक करने के बाद जीईटी कराती है। तो डेफिनेटली आप लोग को अगर ये मिल रहा है तो आप लोग करिए, ठीक है। आप लोग करेंगे, वहाँ पे सीखेंगे, एक्सपीरियंस होगा, नॉलेज बढ़ेगा, तो डेफिनेटली आप लोगों को फ्यूचर ब्राइट ही होगा, ठीक है। <clears throat> इसलिए मैं आप लोगों से फिर एक बार कहना चाह रहा हूँ कि आप लोग इंडस्ट्री में जाइए, ठीक है, वहाँ के वातावरण को समझिए, ठीक है, और कुछ दिन तक जॉब कीजिए, ठीक है, आपको अच्छा लगे तो जॉब कीजिए, और जॉब के साथ साथ आप जो है जो है देखते रहिए नेक्स्ट, ठीक है, वैकेंसी आती है आप लोग देखते रहिएगा, ठीक है। इसलिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि हर candidate को ये वीडियो चाहिए, क्योंकि जितने भी candidate पास आउट हो चुके हैं, जो है 2022 के हों, 23 के होने वाले होंगे, इक्कीस के हों, 20 के हों, ठीक है, वो जो है करने के बाद घर पे फ्रेंड्स क्या करते हैं कि बैठ जाते हैं। तो फ्रेंड्स आपका जो गैप है ना, अगर एक साल का गैप हो गया फ्रेंड्स, एक से दो साल का अगर गैप हो गया तो डेफिनेटली फ्रेंड्स आप प्राइवेट सेक्टर में भी आने के लिए आपको बहुत चीज़ों से लड़ना पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर भी देखता है कि आखिर बंदा किया क्या दो साल, ठीक है, वहाँ पे डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस निकलने लगेंगे, आप लोग जवाब नहीं दे पाओगे फ्रेंड्स, ठीक है। मैं एक एक्सपीरियंस बंदा हूँ, मैं हर चीज़ों से गुजर रहा हूँ, मुझे हर चीज़ों से मैं उभरी हूँ, मैं गुजर रहा हूँ, मुझे पता है इंडस्ट्री में क्या होता है, कैसे होता है, क्या काम है, ठीक है, कौन से प्रोफाइल मिलती है आप लोगों को, कितना स्ट्रगल करना पड़ता है ना, वो वही बंदा बता सकता है जो एक्सपीरियंस होल्डर है, जो हाई लेवल पे सैलरी एक पा रहे हैं ना, एक लाख से पचास हज़ार से प्लस पा रहे हैं ना, वह दस हज़ार से पाँच हज़ार से स्टार्टिंग हुई है बॉस, ठीक है, दस हज़ार से पाँच हज़ार तक वो स्टार्ट किए हैं, आज वो हमारे सर बने हैं, आपके सर होंगे, ठीक है, और जिसको कंपनी में भी एक रिस्पेक्ट का जॉब मिलता है, एक अच्छा जॉब मिलते हैं। कैसे मिलता है? एक्सपीरियंस, ठीक है। हमारा सर्टिफिकेट क्या है? हमारा सर्टिफिकेट कुछ ना है, हमारा सर्टिफिकेट सीखे प्रवेश कराने की एंट्री पास है फ्रेंड्स, ठीक है। आप लोग समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ, एक एंट्री पास है, ठीक है। एंट्री पास करने के बाद जब आपके पास एक्सपीरियंस होता है, एक्सपीरियंस होने के बाद आपकी वह सर्टिफिकेट एक ना एक दिन काम आएगी ही आएगी, लेकिन शुरू में आपका हुनर बोलता है। मैं बता दूं कि जब आप स्टार्टिंग करोगे, प्रवेश इंडस्ट्री में करोगे, सीखोगे, डेफिनेटली आप लोगों को आने वाले समय में एक फ्यूचर ब्राइट होगा ही होगा, क्योंकि जब तक कोई भी व्यक्ति मेहनत नहीं करता है वहाँ जीरो से हाई लेवल कोई भी पर्सन नहीं पहुँच सकता, ठीक है। क्योंकि जब वही बंदा हंड्रेड परसेंट कामयाब होता है, जो बंदा अगर तीस लोगों को जॉब मिली है तो जो बंदा एक या दो बंदा वहाँ तक पहुँचता है जिस मुकाम पर हर कोई नहीं पहुँच सकता। मैं पहले बता दूं फ्रेंड्स, जिस मुकाम पर हर कोई नहीं पहुँच सकता, एक या दो candidate ऐसे होते हैं जो वहाँ पहुँचते हैं। क्यों? क्योंकि लोग भागते रहते हैं, भागते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं कि आज इस इंडस्ट्री में, कल उस इंडस्ट्री में, एक साल यहाँ, पा, पाँच महीने यहाँ किया, दो महीने वहाँ किया, एक महीने वहाँ किया, ऐसे कुछ नहीं होने वाला फ्रेंड्स। जब तक आप कहीं पे एक से दो साल का एक्सपीरियंस लगातार, ठीक है, लगातार आप लोग देते रहोगे तभी फ्रेंड्स एक ना एक दिन आपकी मेहनत आपकी कामयाबी रंग लाएगी, ठीक है। अगर दौड़ते रहे तो डेफिनेटली कुछ नहीं होने वाला। मैं आप लोगों को होपलेस नहीं कर रहा हूँ, जो मार्केट में जो चल रहा है, इंडस्ट्री में जो चल रहा है, मैं वो चीज़ बता रहा हूँ, एक रियल, ठीक है, एक रियल मैं बता रहा हूँ फ्रेंड्स। आप लोग को मेहनत करना है, अगर एक इंजीनियर बनना है, सक्सेस एक इंजीनियर बनना है तो आप लोगों को मेहनत करना ही पड़ेगा। बिना मेहनत का कुछ भी नहीं होने वाला फ्रेंड्स, चाहे आप बीटेक कर लो, डिप्लोमा कर लो, ये एम टेक कर लो, कुछ भी नहीं होने वाला। आप जिस ब्रांच से हो, जिससे रिलेटेड हो, आप प्रवेश कीजिए इंडस्ट्री में, इंडस्ट्री के बारे में समझिए, ठीक है। मैं एक मैकेनिकल candidate हूँ, ठीक है, मैं एक मैकेनिकल candidate हूँ और मुझे भी मैकेनिकल सेक्टर में काफ़ी एक्सपीरियंस हो चुका है, लेकिन प्रेजेंट टाइम में जहाँ पे मैं वर्क कर रहा हूँ वहाँ पे मेरे मैकेनिकल से कोई भी लेना देना नहीं है। लेकिन क्या है ना कि वहाँ के वातावरण, मैन पावर, ठीक है, ये सारी चीज़ें वहाँ भी हैं, ठीक है, तो उसको भी मैनेज करना एक engineersk का काम होता है। काम को समझना एक engineersk का काम होता है, तभी आगे चल के उस लेवल पे, क्योंकि इंजीनियर एक ऐसा बंदा होता है ना फ्रेंड्स, एक ऐसा पर्सन होता है ना, उसे कहीं भी लगा दो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। मैकेनिकल का बंदा है ना, इलेक्ट्रिकल में लगवा दो मैन पावर में, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कर लेगा वो, क्योंकि मैकेनिकल एक ऐसा बंदा होता है फ्रेंड्स जो इतना हार्ड वर्क करने के साथ साथ वो एक जो है आने वाले में एक प्रोफेशनल जॉब पाता है, मैं बता दूं पहले ही, ठीक है, क्योंकि मैकेनिकल लाइन एक मेहनत की लाइन है, मेहनत का ब्रांच है, मेहनत करना पड़ता है, ठीक है, इसलिए वो कहीं भी इलेक्ट्रिकल में लगा दो, मैकेनिकल में लगा दो, सिविल में लगा दो, कहीं भी वो टिकते हैं, कहीं भी रहते हैं, ठीक है। मैं एक मैकेनिकल बंदा हूँ, मैं एक मैकेनिकल candidate हूँ, आप मुझे भी लगा के देख लो ना कहीं, हर जगह मैकेनिकल का बंदा हर जगह सेट होता है। क्यों? क्योंकि वो मेहनत करने में डरता नहीं है, वो मेहनत करने में डरता नहीं, इसलिए हर जगह सक्सेस होता है। इलेक्ट्रिकल वाले भी सक्सेस होते हैं, लेकिन वो क्या है ना कि ढूंढते रहते हैं, ढूंढते रहते हैं, हमको ऐसे ही चाहिए, इलेक्ट्रिकल का जॉब चाहिए, इलेक्ट्रिकल का जॉब चाहिए। क्या है यार ये सब क्या है बताओ? कोई भी अगर आप बाइक तैयार कर रहे हो तो बिना इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का तैयार हो सकता है क्या? नहीं हो सकता।
ठीक है, बिना इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल का तैयार हो सकता है? नहीं हो सकता। एक पुल का निर्माण कर रहे हो आप तो वहाँ पे क्या इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल और सिविल तीनों engineersk की ज़रूरत पड़ती है? बिल्कुल पड़ती है। ठीक है, क्योंकि बिना इन तीनों का कोई भी कोई भी कंपोनेंट तैयार नहीं हो सकता, ना कोई भी जहाज़ तैयार। जहाज़ देखे हो ना आप लोग, इतने बड़े वायुमंडल में लहरती हुई जाती है, क्या वो उसमें सिर्फ मैकेनिकल बंदा काम किया है? ऐसा हो ही नहीं सकता, इम्पॉसिबल। उसमें इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रॉनिक हर कोई काम किया है, आईटीआई हर कोई काम किया है, लेबर्स, हेल्पर्स हर कोई काम किया है, engineers, साइंटिस्ट हर कोई काम किया है। ठीक है, इसलिए आप लोग को जॉब मिल रहा है तो जॉब करिए। मैं पहले बता दूं कि engineers को अगर इंडस्ट्री है तो वो कहीं भी सेट हो सकता है। ठीक है, मेरे सामने एक ऐसे ऐसे candidate आए हैं ना फ्रेंड्स, जो सीनियर पर्सन है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल के होके वो मैकेनिकल में एक हाई लेवल सैलरी पा रहे हैं, वो मैकेन सिविल के होके वो एक मैकेनिकल में जॉब कर रहे हैं फ्रेंड्स, एक हाई लेवल पे बैठे पड़े हैं, वो एचओडी तक बन चुके हैं, मैनेजर तक बन के बैठे हैं। ठीक है, तो ऐसा कुछ नहीं है, आप इंडस्ट्री में प्रवेश कीजिएगा, एक्सपीरियंस लीजिए, डेफिनेटली आने वाले समय में आपका फ्यूचर ब्राइट होगा। वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है फ्रेंड्स, इसलिए मैं बहुत दिनों बाद आप लोगों के सामने लाइव फेस लेके आया हूँ फ्रेंड्स, ताकि आप लोग एक जो बार बार पूछते रहते हो ना, ऐसा कमेंट ऐसे व्हाट्सएप पे आप लोग पूछते रहते हो बार बार ना कि आखिर ऐसा क्यों है। फ्रेंड्स आप लोग सबसे पहले इंडस्ट्री में प्रवेश कीजिए, एक्सपीरियंस लीजिए, एक्सपीरियंस के साथ साथ आप लोग मेहनत कीजिए, डेफिनेटली आप लोग सक्सेस हो गए यार, ऐसा क्या बात है कि ना हो गए। ठीक है, तो ज़रूर डेफिनेटली फ्रेंड्स, चलिए फिर मिलते हैं। लेकिन उससे पहले <laughs> मेरा एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स कि आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन घंटी को दबा दीजिएगा। ठीक है, तो चला आवा फिर मिलत है, ठीक बा।